अलो दोस्तो आप सबका स्वागत है हमाई चनल पर दोस्तो आज हम आपके लिए एक बहुत एक खास टॉपिक लेकर आए हैं आज हम आपको कुछ रेसिपीस के बारे में बताएंगे जिनको खाने से आपका वजन कम होता है सौधिस्ट और लजीज़ खाना खाना आकर हर किसी को पसंद होता है लेकिन मोटापे से परिशान लोग खाने के मामले में भी मन मसोस कर रह जाते हैं कोई भी चीज़ खाने से पहले वैस सो बार सोचते हैं कि इसे खाएं या नहीं इस चक्कर में वैं डाइटिंग तक करते हैं लेकिन आज हम आपको कुछ ऐसी रेसिपीस के बारे में बताएंगे जिन्हें आप बेहिचक ट्राइ कर सकते हैं और इनमें खास बात यह है कि इन फूर्स को खाने से आपका वजन भी कम होगा सबसे पहले तो ब्रोकली ब्रोकली को आप अपना स्टीम करके भी खा सकते हैं इसके लावा इससे आप सलाद या फिर सबजी के रूप में भी ले सकते हैं दोस्तो दूसरी आइटम है लाल शिमला मिर्च लाल शिमला मिर्च को वजन घटाने के लिए सबसे कारगर माना जाता है इसलिए आप इसे अपनी डाइट में शामिल करें आप इसे किसी भी तरह बना कर खा सकते हैं जैसे कि प्याज और लाल शिम्ना मिर्च का टोस्ट या फिर इसकी सब्जी या फिर आप इसके रोल बना कर भी खा सकते हैं इसके लावब दोस्तो केला और बदाम का टोस्ट केला और बदाम का टोस्ट खाने में जितना टेस्टी होता है उतना ही हेल्दी और फुल फिलिंग भी होता है मतलब इसे आप ब्रेकफास्ट में खाते हैं तो लंच टाइम तक तो आपको भूख खा एसास भी नहीं होगा चुकुंदर की चटनी वजन गटाना हो या फिर चरबी चुकुंदर इसमें कमाल दिखाता है चुकुंदर को किसी भी फॉर्म में खाया जा सकता है इसका जूस और चटनी मुटापा कम करने और वजन गटाने में मदद करती है चुकुंदर में वटामिन C, डाइटरी फाइबर, नाइटरेट्स, बिटैनिन और फॉलेट होता है जो कि हमारा वजन कम करने में सायक होता है अगर आप डाइटिंग कर रहे हैं तो कद्दू यानि सिताफल एक ऐसी सबजी है जिसे आप बेहिचक भरपूर मातरा में खा सकते हैं माल लीजी कि अगर आप वजन कम करने के चक्कर में रात में सिर्फ सलात खा रहे हैं तो आप उसकी जगा सिर्फ कद्दू भी खा सकते हैं इसे आप सबजी या सलात के रूप में भी ले सकते हैं दोस्तो हमारी आखरी रेसिपी है टर्की चिकन या नौनवज खानों के शोकिन लेकिन मुटापे और बढ़ते वजन की वज़ा से नहीं खा पा रहे हैं तो कोई बात नहीं इसकी जगह आप टर्की खा सकते हैं टर्की में चिकन के मुकाबले कम कैलरी होती है और इसमें प्रोटीन और नूट्रेंट्स अधिक मातरा में पाए जाते हैं तो दोस्तो आज इस वीडियो में हमने आपको कुछ रेसिपीस के बारे में बताया जिनने अगर आप भरपेट या रेगलर भी खाते हैं तो इसे ना तो आपका वजन बढ़ेगा बलकि उल्टा इसे आपका वजन कम होगा दोस्तो अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी तो इस वीडियो को जाज़े से अधा शेयर करें और हमारे इस चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें धन्यवाद